I will be catching Pokemon New York City I wanna live to life I will be catching Pokemon New York City I wanna live to life Hey guys, welcome to another episode of Best Apps of June 2020 यार ये एपिसोड महीने के शुरू में आना था लेकिन मैं थोड़ा लेट हो गया क्योंकि काफी ज़्यदा प्रॉब्लम से उल्जा हुआ था लेकिन अब यार मैं ये एपिसोड बना रहा हूँ क्योंकि किसी भी सूरत में मैं Best Apps का एपिसोड कोई नहीं कर सकता Personally मेरे चैनल के उपर ये मेरी फेवरेट सीरीज है तो सबसे ज़्यदा मैनत भी इसी पे लगती है तो यार आज की इस वीडियो में हमेशा की तरह आपको बताऊंगा Top 10 Most Useful Most Interesting Android Applications जो कि आप अपने फॉन में Try का सकते हो Different Activities को काफी ज़्यदा असानी से करने में तो यार बगैर किसी देर के चलते हैं अपनी इस वीडियो की पहली Application की तरफ तो यार यहां पे आपको जो पहली Application में बताने वाला हूँ इस वीडियो में उसका नाम है TruePix अब यार यह TruePix Multi Purpose के लिए यूज होती है इस Application के जरीए आप अपने फॉन के Wall Papers तो चेंज कर दी सकते हो लेकिन जो Main Purpose है इस Application का वो है इस Setups का डिजाइन आप अपने Mobile Phone का जो Android का Setup है वो यहां से अपनी मर्जी का बहुत ज़्यादा खूबसूरत और Premium बना सकते हो यहां पे आपने True Setups पे क्लिक करना है उसके लावा आपके पास यहां पे आजाएंगी Categories यहां पे आप कोई भी Categories चूज करके उसमें जाके आगे फर्दर Setups को Set कर सकती हो यहां पे बहुत सारे Setup Templates आपको मिल जाती है यहां पे आप फॉर इक्जेंपल यह वाला Templates सेलेक्ट करती हो तो यहां पे आपको आगे मिल जाएंगे कि आपने यह वाला Launcher डाउनलोड कर लेना है उसके बाद यह वाला आईकन पैक्ट डाउनलोड कर लेना है कौन-कौन सी चीज़ें इस Setup में यूज होई है इस सारा कुछ आपको यह आप बता देगी और आप Same to Same अपना Android Setup सिरफ पांच मिनट में या इससे भी कम टाइम में बना पाओगे तो यार ऐसी अप्लिकेशन काफी ज्यादा यूजफुल होती है फॉन को खुबसूरत बनाने में काफी ज्यादा हैल्फ देगी यह अप्लिकेशन आपको उसके बाद यार वीडियो की Second App की बात करें तो उसका नाम है Pinit आपको अक्सर ऐसी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है कि कभी कभी आप कोई चीज भूल जाती है आप अपने मुबाइल फॉन के नोट पैड में भी लिखते हैं उसके बाद भी आप भूल जाते हैं क्योंकि वो आपको याद नहीं रहता नोट पैड देखना अब इस एप कमेंड परपस यह है कि इसको आप जैसे ही ओपन करेंगे तो इसके अंदर आपको एक रिमाइंडर टाइप का उप्शन मिल जाएगा आप यहाँ पर जो भी टेक्स्ट क्रियेट करेंगे वो टेक्स्ट आपकी नोटिफिकेशन बार में खड़ा रहेगा उस वक्त तक जब तक आप उसको खुद डिसेबल नहीं करेंगे तो वो आपको याद दिलाता रहेगा जैसे ही आप नोटिफिकेशन पैनल आप अपन करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ यार आज मैंने ये काम करना है फॉर एक्जेंपल अगर आपने अपने रिमाइंडर में लिखना है कि आज मैंने पैट्रोल डलवाना या फिर आज मैंने ये चीज डिलिवर करनी है या फिर आज मैंने इतने बज़े उठना है इतने बज़े सोने का लाम लगाना है यह सारी चीजें आप इसमें लिख के रख लें उसके बाद जब भी इसको आप स्वाइब डाउन करेंगे अपने नोटिफिकेशन पैनल को तो आपको यह रिमाइंडर मिलता रहेगा यार वीडियो की थर्ड एप्लिकेशन भी काफी ज़्यादा यूजफुल और अमेजिंग एप्लिकेशन है इसका नाम है पांडा वीडियो कंप्रेस और शेयर अब यार आपको अकसर ऐसा मसला आता होगा कि जब आप अपने फॉन के ओपर वीडियो बनाते हैं तो काफी ज़ ज़्यादा यूजफुल और 100% रिक्मेंडेट है यह एप्लिकेशन मुझे मेरे टीचर ने बताई थी थैंक्यू सर तयब साब आपने मुझे यह एप्लिकेशन बताई और मैं अपने वीवर्स को रिक्मेंड कर रहा हूँ इस एप्लिकेशन को यूज़ करके आप अपने व अप्टैशन आपJAा आपने कॉलिटी भी कर सकते हो गयावारा धग चाय होँ और वीड़ियो तो अब भात करें इस वीडियो की चौथी एंड्राइड उप्लिकेशन की तो उसका नाम है और इंज तील इस app के जरीए यार आप अपनी photo को एक second में एक click से edit कर सकती हो simple यहाँ पे आपने orange deal में आना है अपनी जो भी photo edit करने है उस पे click करना है orange deal filter पे आना है और यहाँ पे आप अपनी मर्जी से opacity सिलेक्ट करके अपनी photo को edit कर सकती हो आप यार इस तरह की photo काफी ज़्याद अच्छी लगती है इंस्टाग्राम पे पोस्ट करने में तरह orange और reddish आपको effect इसमें मिलता है तो आप इस app को लाज़मी try करें अगर आपको अच्छी editing करनी है सिरफ एक second में just photo के click करना है आपने अपनी photo को अपनी मर्जी से filter adjust करके save कर लेना है और काफिस ज़्यादा खुबसूरत easy और fast way है photos को edit करने का उसके बाद यार वीडियो की पाँच्वी application की बात करें तो इसका नाम है touch protector अक्सर ऐसा होता है कि आपके घर में छोटे बच्चे होते हैं या फिर आपके बहन भाई आपका phone उठा लेते हैं आप से छीन लेते हैं और फॉरन आपका WhatsApp या फिर आपका messages या फिर कुछ भी open करने की कोशिश करती है touch protector app क्या काम करती है या इसका ये काम है कि जैसे ही आपको पता चले कि कोई mobile phone कोई बंदा आपका phone चीनने वाला है तो आप अपने phone को just shake करें और आपके phone की जो touch है वो बिलकुल lock हो जाएगी उसके बाद वो बंदा चाहे power button प्रेस करें चाहे जो मर्जी कर ले off करने के लावा उसके पास और कोई चारा नहीं होगा वो आपके phone को touch access नहीं कर पाएगा इसके और भी काफी ज़्यादा useful features है इस app को try करके देखें उमीद है आपको यह application बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी उसके बाद यार वीडियो के 6th application की बात करें तो इसका नाम है Gamers Gallery यह एक wallpaper application है और इसमें आपको सारी games के alphabetical order में wallpapers मिल जाते हैं चाहे वो mobile games हों चाहे PC games हों और यहाँ पे आर परसनली बहुत ज्यादा अच्छे अच्छे wallpapers हैं परसनली मुझे Angry Birds के wallpapers बहुत ज्यादा पसंदा हैं जो के recently मैं अपने phone में use कर रहा हूं उसके लावाइस में PUBG के भी बहुत ज्यादा unique और minimal wallpapers हैं GTA 5 के Assassin's Creed के आपकी जितनी भी favorite games आप उनके wallpapers इस application से लगा सकते हो अपने phone में और काफी ज़्यादा अच्छी quality देती है यह application मैं अपनी तरफ से recommend कर रहा हूं क्योंकि हर वीडियो में एक wallpaper app मैं अपनी तरफ से लाजमी आपको देता हूं आपके phone की look को जो एना ज्यादा तर wallpapers apps ही enhance करती हैं अब यार बगार किसी देर के अगली application की तरफ चलें तो इसका नाह है Beatsink एप बहुत ज्यादा अच्छी है आपको अगर बहुत ज्यादा अच्छी video editing नहीं आती आपको अगर Beatsinking नहीं आती एक चोटा सा drawback यह है कि music आपको जो इसमें मिल जाते हैं सिरफ आप वही use कर सकते हैं dedicated music आप अपनी मर्जी से इसमें नहीं लगा सकते लेकिन एप बहुत ज्यादा अच्छी है बहुत बहुत सारे इसमें आपको templates मिल जाते हैं copyright issues की वजह से audio नहीं सुना पाऊंगा लेकिन यार trust me इस app को try करके देखें इसमें आपको काफी ज्यादा अच्छा effect और असान तरीके से बनाने वाला beat sync का feature मिल जाता है simply आप अपने font से multiple photos को select करना है कोई भी एक template select करना है music के साथ आपको दिखा देगा preview में कि आपकी photos कैसे उपर नीचे आगे पीछे या फिर move हो रही है तो यार इस app को भी आप एक दफ़ा try करके देखें मैं उमीद करता हूँ आपको ये app भी पसंद आएगी कोई भी एप sponsored नहीं है किसी ने मुझे पैसे नहीं दिये आप मेरा true opinion ले सकती हो उसके बाद यार वीडियो की अगली application की बात करने तो इसका नाम है camera F5 और ये एक manual camera application है अगर आपके mobile phone में अच्छा manual camera नहीं है eye associator speed, white balance और focus ये सारी चीज़ें आप अपनी मज़़ी से change कर पाओगे और अगर आप यार creative हो तो आपके फास अगर इतना अच्छा phone नहीं है इस app को try करें इसमें आपको manual camera मिल जाएगा और आप अपने एक घटिया से पुराने phone को भी एक अच्छी photos या फिर videos लेने के लिए record करने के लिए use कर सकती हो इस app को भी मैं recommend कर सकता हूँ क्योंके personally ये app मुझे पसंद आई है जिन mobile phones में manual features नहीं होते वो इस app को लाज़मी try करें उसके इलावा यार आप video की 9th application की बात करें तो इसका नाम है hugo ये app क्या काम करती है यार आपने pubg का नाम सुना होगा भलकर खेलते होंगे उसके लावा ludo star का आपने नाम सुना होगा ये games किसलिए काम करती है किसलिए famous है इसलिए famous है क्योंके इस पे आप अपने दोस्तों के साथ multi player में games खेल सकते हो अब ये आगो भी उसी तरीके का एक platform है multiple games जिसमें आपको मिल जाती है daily के challenges मिलते हैं इसमें आप ludo खेल सकते हैं उसके लावा भी इसमें और काफी सारी games हैं जो कि आप दुनिया में real people के साथ खेल सकते हो और ये है कि इस application में जितनी भी games मिलते हैं और सारी कि सारी आप online खेल पाओगे तो यार अगर आप अपने experience को थोड़ा बढ़ाना चाहते हो तो इस app को try करें अपने दोस्तों को भी कहें इस app को use करें उसके बाद आप मिल के काफी सारी games को enjoy कर सकते हैं और भी आपको काफी सारे better features मिल जाती है अब यार बात करें वीडियो की आखरी application की तो इसका नाम है Grammarly Keyboard इस app को आप already शायद जानते हो पुरानी application है लेकिन अभी भी बहुत ज़्यादा useful app है आपकी सारी grammatical mistakes जैसा कि punctuation वगेरा सारा कुछ ये application automatically correct कर देगी आपको बता देगी कि ये आप sentence जो लिख रहे है इसमें ये ये गलतिया है उसके लावा अगर आप एक अच्छा English में letter लिखना चाहते हो या फिर किसी को email लिख रहे हो तो ये app आप last me try करें इसमें ये है कि आपको different synonyms भी application बता देगी कि इस जगह पे आप ये word यूज कर सकते हैं और अगर आप कोई word गलत लिख रहे हो तो आपको फॉरन बता देगी कि आप इस sentence की इस line में ये वाला word गलत लिख रहे हो और आपकी जो grammatical mistakes हैं वो किस हद तक हैं और किस हद तक नहीं है personally एक अच्छी writing के लिए ये application आप use कर सकते हो अगर आपको ज्यादा अच्छी English नहीं आती तो तो यार मैं उमीद करता हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी लाइक कर दें कॉमेंट करके मेरी होसला अवजाई करें उसके लावा मैं मिलूँगा आपको नेक्स्ट वीडियो में कोसिश करूँगा डेली अपलोड करूँ ओके गाइस थैंक यू फायर टाइम कीप वाचिंग अलाहाफिस